हेलो दोस्तों, इस सेशन में हम सीखेंगे डीआई की एक बहुत ही ज़बरदस्त technique for percentage increase calculation. तो ज़रा इस सवाल को आप ध्यान से देखें। सवाल दिया गया है the projected population of Lakhanpur and Karanpur in 2019 are equal. ये कुछ विलेजेस की पॉपुलेशन हमको यहाँ पर दी गई है, है ना। ये विलेजेस के नाम है और डिफरेंट ईयर्स में उनकी पॉपुलेशन हमको यहाँ पर दी गई है। तो the projected population of Lakhanpur and Karanpur in 2019 are equal. तो 2019 का डेटा तो मुझे यहाँ पर दिया नहीं गया है ना, पर यह कहा गया है कि जो 2019 में आ, इनकी पॉपुलेशन होंगी वो बराबर हो जाएंगी, ठीक है। If the population of Karanpur is increased by 20%, मतलब करणपुर की जो पॉपुलेशन है 18 से 19 में 20% इंक्रीज हो गई। तो अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ करणपुर की, ठीक है, एंड लखनपुर की, तो लखनपुर की जो पॉपुलेशन है 2018 से 2019, 2018 की पॉपुलेशन तो मुझे दी गई है और वो क्या है 4884, this is what 4884 and this is 6105, right. And population of Karanpur is increased by 20%, तो इसमें 20% का चेंज आया और इस ईयर में ये दोनों की पॉपुलेशन हो जाएंगी बराबर, इक्वल, तो दे आर इक्वल, राइट। तो मुझसे पूछा गया कि यहां पर कितना परसेंट का चेंज होगा, है ना। तो ज्यादातर लोग क्या करेंगे इस सवाल में, मुझे पता है, है ना, और आप भी इस बात से एग्री करोगे कि आप इसमें क्या करोगे कि पहले इसका 20% आप निकालोगे, इसका 20% निकाल कर यहाँ ऐड करके ये वाली पॉपुलेशन निकालोगे। अब सिंस ये दोनों बराबर हैं तो जो वैल्यू यहाँ पर आएगी उसको आप यहाँ पर रखोगे और फिर आप इन दोनों में Percentage चेंज निकालोगे। So it's a three step process. पहला स्टेप क्या है कि आप यहाँ से इसका 20% निकालें, उसको यहाँ पर रखें और उसके बराबर उस वैल्यू को यहाँ रखें, और तीसरा स्टेप है कि फिर यहाँ Percentage इंक्रीज निकालें, है ना। अब आप देखिए शॉर्ट प्रोसेस क्या होगा। आप जरा एक बात सोचिए कि आपको लेट सपोज के दिल्ली से आगरा जाना है, है ना। दिल्ली से आगरा जाने के दो रास्ते हैं, एक एक्सप्रेस वे होकर आप जा सकते हो या फिर एक नॉर्मल हाईवे से आप जा सकते हो। अल्टीमेटली आपको पहुंचना आगरा ही है, डेस्टिनेशन वही है। तो आप कौन सा रास्ता प्रेफर करोगे? जो रास्ता छोटा होगा, है ना, जिस रास्ते पे आपको टाइम कम लगेगा, है ना। अब आपको पहुंचना, आप यहां पहुंचो या यहां पहुंचो, दोनों बात इक्वल है ना, क्योंकि आपसे बोला गया कि ये दोनों पॉपुलेशन इक्वल है। तो क्यों ना मैं यहां से यहां पहुंच जाऊं। अगर मैं यहां देखता हूं तो कितने का चेंज है, अगर मैं इसमें से इसको घटाऊंगा तो फाइव माइनस फोर यानी कि वन, टेन माइनस एट यानी कि टू, एंड टेन माइनस एट यानी टू, एंड फाइव माइनस फोर यानी वन। तो क्या मैं ये देख पा रहा हूं कि वन टू टू वन इसका वन फोर्थ है भाई, अड़तालीस का वन फोर्थ बारह और चौरासी का वन फोर्थ इक्कीस है। मतलब मैं ये देख पा रहा हूं कि यहां पर पच्चीस परसेंट का चेंज है, मतलब ये जो वैल्यू है ये 25% इंक्रीज हुई है ना, और 25% इंक्रीज होने के बाद ये वैल्यू 20% इंक्रीज हुई है ना। तो क्यों ना मैं इनका नेट सक्सेसिव चेंज निकाल लूं, वही चेंज यहां पर आएगा। यस, क्यों? क्योंकि ये दोनों वैल्यू तो बराबर है ना भाई, ये दोनों वैल्यू बराबर है। आप इस रास्ते से जाओगे या इस रास्ते से जाओगे, पहुंचोगे आप सेम डेस्टिनेशन पर, बिकॉज दोनों डेस्टिनेशन एक जैसे हैं। बात समझ पा रहे हैं? तो बेटर है कि मैं इसको सक्सेसिव चेंज निकाल लूं, जो कि मैं दिमाग में भी कर सकता हूं। 50% आएगा, कैसे आएगा? A plus B plus A B by hundred, यानी twenty five plus twenty plus twenty five into twenty by hundred. ये फॉर्मूला सभी ने Percentage में पढ़ा है। ये पाँच सौ पौन सौ यानी कि पांच हो गया, पैंतालीस प्लस पांच पचास परसेंट मेरा आंसर आ गया। आपको बात समझ में आई कि नहीं आई? मैं फिर से बता रहा हूं। देखो आप यहां से यहां चेंज देखोगे 25%, फिर ये 20% है ना, इनका जो सक्सेसिव चेंज होगा वो इन दोनों का नेट चेंज होगा। अब जितना चेंज इन दोनों में होगा उतना ही चेंज इन दोनों में होगा। क्यों? क्योंकि ये वैल्यू और ये वैल्यू बराबर है, है ना। तो instead of going through this way कि मैं पहले ये वैल्यू निकालता फिर उसको यहां रखता फिर Percentage चेंज निकालता, मैंने डायरेक्ट इन दोनों का नेट सक्सेसिव चेंज निकाल दिया, मेरा आंसर आ गया। तो ये टेक्निक आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके बताइएगा, और समझ में आया कि नहीं ये भी कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको ये टेक्निक अच्छी लगी है तो इस वीडियो को यार जितना ज़्यादा आप शेयर कर सको शेयर कर देना, ठीक। Thank you so much.